uttar Pradesh की राजनीति में एक बार फिर इम्तिहान की घड़ी आ चुकी है। इस बार उन 9 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होंगे जहां के विधायक सांसदी लड़े और जीत गए। इसमें सबसे पहला नाम है खुद akhilesh yadav का। उन्होंने karhal की विधानसभा सीट से इस्तीफा दे दिया है। अब karhal के साथ 9 सीटों पर उपचुनाव होंगे।
uttar Pradesh में एक बार फिर चुनावी बिसात बिछ चुकी है। uttar Pradesh में एक बार फिर CM Yogi और akhilesh yadav में टक्कर होने वाली है, क्योंकि 6 महीने के भीतर यूपी में 9 विधानसभा और 1 विधान परिषद सीट पर उपचुनाव होने वाला है।
उन्होंने पीडीए के अधिकारों को छीना है, उनके हक को छीना है, आरक्षण के साथ खिलवाड़ हुई है, जाति गणना नहीं की है, महंगाई बढ़ाई है, बेरोजगारी बढ़ाई है। मुझे उम्मीद है कि अब उन्होंने सरकार जो तोड़ से या सहयोग से बना ली है, अग्निवीर व्यवस्था खत्म होगी, नौजवानों को नौकरी रोजगार मिलेंगे।
लोकसभा चुनाव में सबसे ज्यादा सीट जीतकर दिल्ली की सियासत में एंट्री की सोच रहे akhilesh yadav की एक और परीक्षा यूपी में होने वाली है, क्योंकि उन्होंने karhal सीट से इस्तीफा दे दिया है और उनके साथ विधायक से सांसद बने नेता भी एक एक कर इस्तीफा दे रहे हैं। ऐसे में जिन 9 विधायकों ने लोकसभा का चुनाव जीता है, अब उन सीटों पर उपचुनाव की रणभेरी बज चुकी है। मैनपुरी की karhal विधानसभा सीट जो akhilesh yadav के इस्तीफे से खाली है, फैजाबाद की मिल्कीपुर विधानसभा सीट जहां से sp विधायक अवधेश प्रसाद सांसदी जीत चुके हैं, अंबेडकर नगर की कटेहरी विधानसभा सीट के सपा विधायक लालजी वर्मा लोकसभा चुनाव जीते हैं, मुरादाबाद की कुंदरकी विधानसभा सीट से सपा विधायक अब लोकसभा जा रहे हैं, गाजियाबाद विधानसभा सीट से bjp के विधायक अतुल गर्ग लोकसभा जाएंगे, अलीगढ़ की खैर विधानसभा सीट से bjp के अनूप वाल्मीकि सांसदी जीत चुके हैं, फूलपुर विधानसभा सीट से bjp के प्रवीण पटेल लोकसभा चुनाव जीते हैं, मीरापुर विधानसभा सीट से आरएलडी के विधायक चंदन चौहान सांसदी जीते हैं और मिर्जापुर जिले की मझवा विधानसभा सीट से निषाद पार्टी के विधायक विनोद कुमार बिंद सांसदी जीत चुके हैं और विधानसभा सीट खाली हो गई है। यानी समाजवादी पार्टी की 4 विधानसभा सीट और bjp की 3 विधानसभा सीट के साथ एक निषाद पार्टी और एक आरएलडी पर उपचुनाव होना है।
uttar Pradesh में लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद अब तक कुल 9 विधानसभा और एक एमएलसी की सीट खाली हो चुकी है। 9 विधानसभा की जब हम बात करते हैं तो उनमें से 4 विधानसभा समाजवादी पार्टी के पास थी, जबकि 5 भारतीय जनता पार्टी के, जबकि एक एमएलसी की सीट जितिन प्रसाद के तौर पर जो काम कर रहे थे अब वो लोकसभा के सदस्य हो गए हैं। समाजवादी पार्टी की बात अगर करें तो अब तक akhilesh yadav, अवधेश प्रसाद और लालजी वर्मा इस्तीफा दे चुके हैं, जबकि जियाउर रहमान बर्क कुछ दिनों के बाद इस्तीफा देंगे, जबकि भारतीय जनता पार्टी के सभी पांचों सदस्य जल्द इस्तीफा देंगे।
इसे सिर्फ उपचुनाव नहीं बल्कि मिनी विधानसभा चुनाव माना जा रहा है, जिसमें एक तरफ सीएम योगी होंगे तो दूसरी तरफ akhilesh yadav, जो लोकसभा चुनाव के बाद फिर आमने सामने आने वाले हैं।
देखिए, वैसे तो मैं पार्लियामेंटेरियन हूँ और मैं तो यही चाहता हूँ कि पार्लियामेंट में जाऊँ, लेकिन मुझसे एक गलती हो गई थी जब akhilesh yadav जी ने मुझसे कहा था कि रामपुर का चुनाव लड़ लीजिए। अब मैं ये गलती अपनी दोहराऊंगा नहीं। जो मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जी जो आदेश करेंगे उसका पालन होगा।
तो विधानसभा का अगर टिकट सपा देती है तो आप तैयार हैं कुंदरकी से?
अगर अखिलेश जी कहते हैं और टिकट देते हैं तो मैं लड़ूंगा।
देखिए, आदरणीय akhilesh yadav जी ने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। आदरणीय akhilesh yadav जी संसद में देश के गरीब, किसान, मजदूर, पिछड़े, दलित, अल्पसंख्यक, वंचित समाज की आवाज को बुलंद करेंगे। इंडिया गठबंधन ने जिन वादों के साथ, जिन बातों के साथ चुनाव में गए थे, हम उन सब बातों को उठाते रहेंगे, उन वादों को भारतीय जनता पार्टी को याद दिलाते रहेंगे। भाजपा ने जो जनता से वादे किए हैं उन वादों को याद दिलाते रहेंगे। रोजगार की बात हो, महंगाई की बात हो, इन सब मुद्दों पे आदरणीय akhilesh yadav जी संसद में देश की आवाज को बुलंद करने का काम करेंगे।
दिल्ली की राजनीति से पहले akhilesh yadav के सामने यूपी में समाजवादी पार्टी की 4 विधानसभा सीट बचाने की चुनौती है, तो वहीं इस उपचुनाव में सीएम योगी के सामने clean sweep का टारगेट है, जिसकी बिसात अब बिछ चुकी है। Bureau report, news 18।